नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं या आपका घर बन रहा है और आज आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, या आप जिस घर के अंदर रहते हैं वहाँ पर वास्तु दोष बना हुआ है, किस चीज़ में? Compound wall में, चार दीवारी में। आज मैं इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। हमारी जो सीरीज चल रही है Plot चयन से लेकर plotshudhi तक, plotshudhi से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ में मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियो पहले बना चुका हूँ और आने वाले समय में मेरी और भी बहुत सारी वीडियो आ रही है। मैं इस सीरीज़ के अंदर आप लोगों को अपने 24 सालों के अनुभव को साझा कर रहा हूँ। आप देखिएगा, जिस घर के अंदर आप रह रहे हैं, आप अपना घर बनाने जा रहे हैं या अपने घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं या आपका अपना घर बन रहा है, जिस घर के अंदर आप रहते हैं उस घर की चारों दीवारों को आप चेक करें। आपका घर बीच में बना हुआ है और चारों तरफ से ओपन है तो उसकी चार दीवारी को चेक करें, कहाँ कहाँ पर चार दीवारी में फ़र्क है, Compound wall में फ़र्क है। आपकी बिल्डिंग एक तरफ बनी हुई है, थ्री साइड ओपन है, तो उसको भी आप ध्यान से देखिएगा कि उसमें चारों दीवार जो बनी हुई है, जो Compound wall बनी हुई है, उसमें क्या फ़र्क है, कौन सी दीवार ऊंची है, कौन सी दीवार नीची है, कौन सी दीवार मोटी है, कौन सी दीवार पतली है। आपकी सारी दीवारें बराबर है तो आप अपने घर की छत पर खड़े हो जाएं और वहाँ से पड़ोसी के घर की तरफ झांक कर देखेंगे, पड़ोसी के घर को देखेंगे तो उससे पता चल जाएगा कि चार दीवारी में, बाउंड्री वॉल में, Compound wall में कहाँ कहाँ वास्तु दोष बनता है, कौन सी दीवार मोटी हो जाती है, कौन सी दीवार पतली हो जाती है, वो पता ही नहीं चलता। आज मैं आपको इसके बारे में बताना चाहूँगा कि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आपको अपने घर की Compound wall किस प्रकार से बनानी चाहिए और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। सबसे पहले तो जो आज मैं बताने जा रहा हूँ वो है ईस्ट फेसिंग Plot. मैंने नॉर्थ फेसिंग, साउथ फेसिंग और वेस्ट फेसिंग Plot के बारे में पहले ही बताया है और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ईस्ट फेसिंग Plot के बारे में। ईस्ट फेसिंग आपका Plot है तो इसमें Compound wall किस प्रकार से बनानी चाहिए, क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। सबसे पहले तो आपका Plot जो ईस्ट फेसिंग है उसमें जो आपकी अपनी Compound wall है, ये Compound wall यानी चार दीवारी आपकी एक लेवल की होनी चाहिए। साउथ की दीवार और वेस्ट की दीवार हमेशा ही मोटाई में ज़्यादा होनी चाहिए, थिक होनी चाहिए और ऊंचाई में ज़्यादा होनी चाहिए। किससे? नॉर्थ की दीवार से और ईस्ट की दीवार से। ये दोनों दीवारें मोटाई में पतली होनी चाहिए और हाइट में नीची होनी चाहिए। नॉर्थ की दीवार और ईस्ट की दीवार दोनों ही एक लेवल में होनी चाहिए। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। ये तो हो गया हमारा Compound wall का कि आपने बिल्डिंग बीच में बनाई है और चारों तरफ से आप ओपन रख के बिल्डिंग बना रहे हैं। आप एक दीवार पर बिल्डिंग बना रहे हैं तो वो बिल्डिंग आपको कहाँ बनानी चाहिए, एज पर वास्तु किस दिशा में बिल्डिंग बनानी चाहिए। वो बिल्डिंग आपको साउथ की दीवार के साथ, यहाँ पर साउथ की दीवार के साथ आपने बिल्डिंग बनानी चाहिए। ईस्ट का भाग यानी फ्रंट का भाग और बैक साइड वेस्ट का भाग ओपन हो जाएगा। इसी के साथ में जो आपका नॉर्थ है, नॉर्थ का भाग भी आपका ओपन हो जाता है, खुला हो जाता है, खाली हो जाता है। ऐसे में आपकी Compound wall कैसी होनी चाहिए, गलती कहाँ कहाँ करते हैं। पहला पॉइंट, जो आपकी अपनी ईस्ट की दीवार है और नॉर्थ की दीवार है और जो साउथ ईस्ट की साउथ की दीवार है, ये दीवारें आपकी एक लेवल की हो जाती है। ऐसे में वेस्ट की दीवार भी आपकी ऊंची हो जाती है। आप जाने अनजाने में साउथ वेस्ट की दीवार ये हिस्सा नीचा कर देते हैं तो इससे वास्तु दोष बन जाता है। आपने वेस्ट की दीवार और साउथ की दीवार, साउथ वेस्ट कॉर्नर की दीवार, ये दोनों दीवारें आपकी सबसे ऊंची होनी चाहिए। ईस्ट की दीवार, नॉर्थ की दीवार और साउथ ईस्ट की दीवार, ये तीनों दीवारें आप एक लेवल की कर सकते हैं और साउथ ईस्ट की दीवार आप हल्की सी ऊंची भी कर सकते हैं, इसमें वास्तु दोष नहीं बनता। लेकिन इसमें आपने ध्यान रखना है, आप पीछे की दीवार 9 इंची बना रहे हैं और आगे की साउथ ईस्ट की दीवार 4 इंच की बना रहे हैं और नॉर्थ की दीवार भी आपकी 9 इंच की बन रही है, तो इसमें वास्तु दोष बन जाता है। आपने साउथ की दीवार भी 9 इंच की ही बनानी है, ये दीवार भी आपने 9 इंच की बनानी है यदि आप नॉर्थ की दीवार भी 9 इंच की बना रहे हैं तो। ईस्ट की दीवार आपकी 9 इंच की बननी चाहिए और ये दीवार ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। ये तो हो गई हमारी बिल्डिंग 3 साइड ओपन में। अब आपका Plot का साइज छोटा है और आप ये चाहते हैं कि लेफ्ट टू राइट पूरी बिल्डिंग बन जाए, फ्रंट और बैक में ओपन एरिया हो जाए, तो ऐसे में ये मान लीजिए आपने लेफ्ट और राइट में पूरी बिल्डिंग बना ली है, फ्रंट का भाग भी ओपन है और बैक साइड का भाग भी ओपन है। तो ऐसे में आपने Compound wall में भी सावधानी ज़रूर बरतनी है। देखने में आता है, जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि आप अपने घर की छत पर खड़े हो जाए, उसमें बैक साइड का एरिया भी देखें, फ्रंट का एरिया भी देखें, पड़ोसी की साइड भी देखें, आगे के और पीछे के भाग में, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि दीवारों में, Compound wall में कहाँ कहाँ क्या क्या फ़र्क आता है। मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ। ध्यान से देखिएगा, आपकी ईस्ट की दीवार और नॉर्थ की दीवार, नॉर्थ ईस्ट की, ये दोनों दीवारें आपकी एक लेवल की होनी चाहिए। जो आपकी साउथ ईस्ट की साउथ ईस्ट की दीवार है और जो आपकी नॉर्थ वेस्ट की नॉर्थ की दीवार है, ये दोनों दीवारें आपकी एक लेवल की भी हो सकती है और नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट की दीवार हल्की सी ऊंची भी हो सकती है। यदि आपकी नॉर्थ वेस्ट की दीवार ऊंची है और साउथ ईस्ट की दीवार नीची है तो इसमें वास्तु दोष बन जाता है। अब फ्रंट की दीवार से बैक साइड की दीवार यानी वेस्ट की दीवार और साउथ वेस्ट की साउथ की दीवार, ये दीवारें आपकी मोटाई में ज़्यादा होनी चाहिए और ऊंचाई में भी ज़्यादा होनी चाहिए। यानी साउथ की दीवार भी, वेस्ट की दीवार भी और नॉर्थ वेस्ट की दीवार, ये तीनों दीवारें एक लेवल में ऊंची कर देते हैं। किससे? ईस्ट की दीवार से भी और नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से भी। तो आपको ध्यान रखना है जो आपकी साउथ ईस्ट की दीवार है, ये दीवार भी आपकी वेस्ट की दीवार और साउथ की दीवार के बराबर ही साउथ ईस्ट की दीवार बनेगी। जो आपकी अपनी ईस्ट की दीवार है और नॉर्थ ईस्ट की दीवार है, ये दोनों एक लेवल में रहेगी और पतली रहेगी। अब इसमें एक खास बात और बताना चाहूँगा, आजकल डिज़ाइन के चक्कर में दीवार को टेढ़ी मेढ़ी, कहीं से मोटी कहीं से पतली बना लेते हैं। ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। आपकी फ्रंट की दीवार, ईस्ट की दीवार जितनी ज़्यादा स्मूथ होगी उतना ही घर के अंदर परिवार खुशहाल होगा, खासकर घर के मेल मेंबर। आपने अपनी ईस्ट की दीवार को एक लेवल बनाना है और स्मूथ बनाना है और पतली दीवार बनानी है। ज़्यादा भारी भरकम डिज़ाइन आपने अपनी ईस्ट की दीवार पर नहीं बनाने हैं। इसी के साथ आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जो आपका अपना मेन गेट लगेगा, मेन गेट के जो पिलर बनेंगे, कोशिश करनी है कि वो पिलर भी आपकी दीवार के लेवल के बराबर होने चाहिए, दीवार के लेवल से अंदर की ओर या बाहर की ओर निकले हुए नहीं होने चाहिए। ऐसा होने से वास्तु दोष बन जाता है। मैंने मेन गेट के बारे में भी वीडियो बनाई है, आप मेरी वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, कई बार होता क्या है कि हमने अपनी बिल्डिंग तो बनाई है, पड़ोसी की दीवार बनी हुई है, अपनी दीवार को दो फीट डेढ़ फीट उठाकर छोड़ देते हैं, अपनी दीवार को बनाते ही नहीं है। ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। अपनी जो साउथ की दीवार है वो कंप्लीट बननी चाहिए। हाँ, नॉर्थ की, नॉर्थ ईस्ट की दीवार आप इसको छोड़ सकते हैं, इसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन नॉर्थ वेस्ट की दीवार को आपने ऐसे नहीं छोड़ना, पड़ोसी की दीवार के सहारे नहीं छोड़ना, आपने अपनी दीवार ज़रूर बनानी है। ऐसे ही जो आपकी साउथ वेस्ट की साउथ की दीवार है, इस दीवार को भी आपने ज़रूर बनाना है। मान लीजिए आप अपना घर बना रहे हैं और आपके बैक साइड में पड़ोसी का घर बना हुआ है और सॉलिड वॉल है और आप यहाँ पर अपनी दीवार नहीं बनाते तो उसके कारण भी वास्तु दोष बनता है, क्योंकि आपकी अपनी ईस्ट की दीवार तो बन जाती है और वेस्ट की दीवार आपकी नहीं बनती। कई बार ऐसा भी होता है कि पीछे की दीवार जब पड़ोसी का घर बन रहा होता है और हम अपने ओपन एरिया को रखते हैं तो वहाँ पर चार इंच की दीवार भी बना लेते हैं, उसके कारण भी वास्तु दोष बन जाता है, क्योंकि ईस्ट की दीवार नौ इंच की बन जाती है और वेस्ट की दीवार चार इंच की बन जाती है। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। ईस्ट की दीवार नौ इंच की है तो वेस्ट की दीवार भी आपकी नौ इंच या उससे प्लस होनी चाहिए। आप अपना ईस्ट फेसिंग घर बनाते हैं तो इन खास बातों का ज़रूर ध्यान रखें। मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी अपनी वीडियो के माध्यम से ज़रूर देता हूँ।
आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें। आपको कोई बात समझ नहीं आई तो आप मेरी वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा से देखेंगे तो आपके एक एक पॉइंट क्लियर होते चले जाएंगे। मैं अपनी हर एक वीडियो में वास्तुशास्त्र के हर एक पॉइंट को बारीकी से क्लियर करता हूँ। आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है कि सही है और आपका अपना घर बन रहा है या आप जिस घर में रहते हैं उस घर के अंदर चार दीवारी में वास्तु दोष है, Compound wall में वास्तु दोष बना हुआ है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं और आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी सही है, तो आप अपने यहाँ पर छोटे छोटे उपाय करके अपने घर के वास्तु दोष को सही कर सकते हैं। आप भी अपनी किसी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो इसे भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है कि सही है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक और नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।